आज मैं आपके साथ डिसकस करूंगी बुक फेरनहाइट 451 की समरी साथी हम ये जानेंगे कि ये बुक हमें क्यों पढ़नी चाहिए और क्या खास चीज बनाती है इस बुक को इतना फेमस रे बैटबरी द्वारा लिखिया किताब 19th October 1953 में पब्लिश हुई थी इस किताब ने कई awards भी जीते हैं या किताब future को ध्यान में रखकर लिखी गई है राइटर की दूरदर शिता ने बताया है कि आने वाली समय में लोग किताबों से दूर होते जाएंगे और 3D television, radio और music को ही सुनना चाहेंगे किताबों में आग लगा दी जाएगी और जिस temperature पे आगस जलता है वो है 451 Fahrenheit इस किताब को तीन भागों में बाटा गया है पहले भाग में हम देखते हैं कि इस किताब का जो हीरो है गाई मॉन्टेक वो एक फायर मैन का काम करते हैं आजकल के नए जमाने के जो फायर मेन हैं ये बिल्डिंग में आग बुजहाने का नहीं बलकि किताबों में आग लगाने का काम करते हैं नए जमाने में सारी बिल्डिंग जो हैं वो फायर पूर बनाई गई हैं तो इन fireman को ये काम दिया गया है कि जो भी outdated literature की books हैं, जो अब कोई पढ़ना नहीं चाता या पढ़के किसी के समझ में नहीं आती, उनमें आग लगा दी जाए. क्योंकि इसको पढ़के लोग depressed होते हैं, उनका mood upset हो जाता है या वो कुछ सोचने पे मजबूर हो जाते हैं. इस समय में दिखाया गया है कि लोगों की सोचने की शम्ता बहुत कम हो गई है और वो हर चीज़ टेलिविजन पे और मीडिया पे देख के ही समझना चाते हैं. Mr. Montek के बारे में बताया जाता है कि उनकी शादी हो चुकी है पर इनकी अभी कोई संतान नहीं है. एक रात को जब ये घर लोट रहे हैं तो इनकी मुलाकात इनकी neighbor से होती है जिसका नाम Claris है. Claris एक teenager लड़की है और वा बहुत खुले विचारो वारी लड़की है. Claris Montek से तरहे तरहे के प्रश्ण करती है जिससे Montek सोचने पर मजबूर हो जाते हैं. उन्होंने question करना सोचना इसा बिल्कुल छोड़ दिया था और वा एक robotic life जी रहे थे. Montek जब घर पहुचते हैं तो उन्हें मालूम परता है कि उनकी वाइफ ने बहुत सारी sleeping pills खा ली हैं और सोसाइट करने की कोशिच की है. या इसलिए है क्योंकि उनकी वाइफ हमेशा टीवी पे बहुत loud music में violent और बेकार के प्रोग्राम्स देखती हैं या तो फिर वो कानों में अपना earpiece लगाके टेज music और रेडियो सुनती रहती हैं. अब ऐसा होता है तो Montek medical help को बलाते हैं. Medical help आती है और उनकी पत्नी का दूशित खून निकाल कर उसमें pure blood pump कर देती है. तब तक में जो medical help आई हैं उसे मालूम पड़ता है कि कहीं शहर में किसी और ने भी ऐसा ही society attempt किया है तो वो जल्दी से उसको help करने के लिए चले जाते हैं. अब ये Montek जब घर से बाहर आते हैं तो देखते हैं कि जो इनकी पडोसी है क्लारिस उसकी family बाहर आ चुकी है और वो बात कर रही है कि आजकर जिंदीगी कितनी बेकार है, लोगों ने पढ़ना लिखना बिल्कुल छोड़ दिया है और लोग बिल्कुल illiterates की तरह बहिव क करते हैं, रात को वॉक करते समय क्लारिस Montek से बहुत सारे questions करती है, अब उसे बताती है कि लोग क्लारिस की जो question करने की आदत है, जो उसके modern जमाने के ख्याल हैं, उसकी इस आदत को लोग पसंद नहीं कर रहे हैं, लोग सोचते हैं कि ये दिमागी रूप से कुछ इसमें problem ह इसको अपना psychiatrist से इलाज कराना चाहिए और लोग क्लारिस को अपना दुश्मन समझते हैं, जबकि Montek को क्लारिस के सोचने का तरीका बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अचानक से क्लारिस Montek से मिलना बंद कर देती है, और वह कहीं गायब हो जाती है, वो कहीं दिखाई नही देती, तो Montek को ये चीज लगती है कि कुछ गरबर हो गई है, आने वाले दिनों में ये Montek जो है अपने fireman का जो काम था कि किताबों को आग लगाना वो काम करते रहते हैं, अब ये लोग क्या करते थे कि सिर्फ किताबों को आग नहीं लगाय जाती थी, मिट्टी का तेल छ अब ये लोग जाते हैं और उनके घर में आग लगा देते हैं, लेकिन ये लेडी बोलती है कि हम घर से बाहर नहीं जाएंगे, और वो विचारी उसी घर में जलके मर जाती है, इस घर्टना का Montek के अल पर बहुत खराब असर पड़ता है, वो अंदर तक हिल जाते हैं, कि कि इस तरह बुक्स के लिए वो लेडी जो है उसने अपनी जान दे ली, अब जब ये उस घर में गय थे Montek, तो उन्होंने वहां से कुछ बुक्स चुरा ली थी, अब ये बुक्स चुराना, बुक्स रखना एक फायर मैन को अलाउड नहीं है, इसलिए वो अपने घर आते हैं और एसी डक्ट के अंदर वो किताबे छुपा के रख देते हैं, अब इसमें क्या दिखाया गया है, कि जो इस फायर मैन है, उनके हेलपर होते हैं, जो हाउंड डॉग हैं, लेकिन ओरिजिनल हाउंड डॉग नहीं है, ये उसका रोबोटिक वर्जिन है, ये हाउंड डॉग जो हैं, उनके आठ पैर हैं, और इनके पास कई शक्तियां हैं, इनके पास ट्रैंकुलाइजर्स हैं, इनके पास वेपन्स हैं, इनका काम है पता करना ऐसे लोगों के बारे में, जो किताब छुपा के अपने घर में रखते हैं, फिर उसकी जानकारी ये फायर मैन को देते है जिससे fireman जाके उनका घर जलाते हैं तो रात में जब ये सोने चलते हैं तो अपनी wife से ये पूछते हैं कि क्या तुमें Cladis के बारे में कुछ मालूम पड़ा है तो वो बोलती है कि हाँ Cladis का कुछ दिन पहले ही तेज रफ़तार कार से accident हो गया और वो मर गई है अब ये Montag जो हैं इन्हें उसी Hound Dog की गुराने की अवाज अपने घर के बाहर आती है इन्हें लगता है वो Robotic Hound इनके घर के बाहर है तो इन्हें शक हो जाता है कि जो किताबें उन्हें छुपा के रखी है उस Hound Dog को उसकी जानकारी हो चुकी है अब उनके ओपर खत्रा है अगली सुबह होती है और जो Montag की वाइफ है ये चार ही है कि अपना ये जो morning routine work है breakfast बनाने का इसाब अच्छे से करें लेकिन जैसे ही वो अपना पालर टीवी पालर टीवी मींज जो 3D टीवी है बड़े बड़े दिवाल की साइस की टीवी है वो on करती है तो वो उसी में खो जाती है वो से इतना attracted feel करती है कि फिर वो अपने घर के कोई काम नहीं कर पाती और उसी में busy हो जाती है Montag जो है अब अपनी service को छोड़ना चाते है इन्हें अच्छा नहीं लगा है कि किस तरह वो old lady जलके मर गई तो अपनी wife से ये कहते हैं कि अब मैं ये job करना नहीं चाता मैं ये job छोड़ना चाता हूँ लेकिन इनकी wife डर जाती है कि अगर इनकी fireman की job चली गई तो कहीं इनका TV इनसे ना चिंजाए TV के बिना वो जिन्दा नहीं रह सकती तो ये Montag से कहती हैं कि नहीं आपको ये job अपनी continue रखनी पड़ेगी थोड़ी तेर बात Montag के boss है Captain BT ये उनके घर आते हैं क्योंकि उन लोगो जानकारे मिल चुकी है कि Montag ने कुछ किताबे छुपा कर रखी हुई हैं घर में ये बताते हैं Montag को कि कैसे पुराना literature था जो इतना अच्छा था लेकिन लोग अब उसे पढ़ना नहीं चाते क्योंकि लोग अब उसको समझ नहीं पाते हैं और जितनी भी ये नई बिल्डिंग्स बनी है ये सब fireproof हैं इसलिए fireman का काम तो वहां रहा नहीं इसलिए वो पुरानी outdated literally works को जला देते हैं फिर बात करते करते ये बताते हैं Montag को कि अगर तुमने भी कोई किताब छुपा के अपने घर में रखी है तो 24 घंडे के अंदर उसे जला दो या तो उसे वापस कर दो fireman को नहीं तो दूसरे fireman आएंगे और उस किताब के साथ तुम्हारा घर भी जला दिया जाएगा इसके बॉस वापस लोट जाते हैं तब ये Montag जो हैं बताते हैं अपने वाइफ को कि हाँ मैंने AC डक्ट के अंदर कुछ बुक्स छुपा के रखी हुई है तो इनकी वाइफ कहती है कि जल्दी से उन बुक्स को तुम जला दो लेकिन Montag कहते हैं कि नहीं हम लोगों पहले इन बुक्स को पढ़के देखना चाहिए कि आखर इसमें क्या लिखा है यहीं बे बुक का सेकंड पार्ट अब स्टार्ट होता है इस पार्ट में दिखाया गया है कि Montag अपनी पतनी के साथ तो किताब पढ़ना शुरू करते हैं लेकिन ना ही तो Montag को ना ही उनकी वाइफ को कुछ भी समझ में आता है कि क्या लिखा हुआ है उस बुक में उनकी वाइफ तो ये पढ़ना छोड़ देती हैं किताब लेकिन Montag सोचते हैं कि नहीं उन्हें कुछ ऐसे क्वेशन्स हैं के दिमाग में जिसका आंसर उन्हें चाहिए जैसे कि वो बूरी औरत आखिर क्यों जलके मर गई अपने घर में या क्लैडस का एक्सिजन्ट क्यों हो गया या फिर उसकी वाइफ सुसाइड एटम्ट क्यों करती है और उन्हें लगता है कि ये जवाब जो है ये बुक उनको दे सकती है तो उन्हें अब एक इंटेलेक्ट्वल बूरे आदमी की याद आती है जिससे वो बहुत पहले एक पार्क में मिले थे उस समय बुक्स पे ऐसा प्रतिबंध नहीं लगाया गया था तो वो उनके घर जाते हैं उनका नाम फेबर है और ये जो ओल्ड डेडी के हां से बुक चुरा के लाएं है उसमें एक रेर कॉपी है बाइबल की जो नहीं समझ नहीं आरी कि क्या लिखा है इसमें क्या मतलब है तो वही बुक वो लेकर मिस्टर फेबर के पास जाते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज आप मुझे बता दीजे कि इस बुक में क्या लिखा है मुझे कुछ समझ में नहीं आरा फेबर डर जाते हैं ज्योंकि अगर वो पकड़े गए उस किताब के साथ तो उनकी जान को खत्रा है तो वो मॉन्टेक से कहते हैं कि ठीक है मैं तुम्हें बताऊंगा तुम्हें एक ear plug लगा लो ear phone लगा लो और दूर से ही मैं तुम्हें communicate करके बताता रहूंगा कि इस book में क्या लिखा है तो वो मॉन्टेक ये piece लगा लेते हैं और अपने घर लोटाते हैं और उन्हें favor दूर से communicate करके बताते रहते हैं कि Bible में जो लिखा है उसके verses का क्या meaning है फेबर मॉन्टेक जब अपने घर आते हैं तो देखते हैं कि उनके friends घर आए हुए हैं और उनका पालर टीवी on है और एक बेकार सा प्रोग्राम सब बिरकुर खुश हो के देख रहे हैं तो ये आके सबसे पहले टीवी switch off कर देते हैं फिर वही अपनी चुराईवी बुक में से एक बुक निकाल के लाते हैं और उसमें एक poem है उस poem का नाम है Dover Beach ये poem बहुती famous poem है जो एक poet है Matthew Arnold उन्होंने लिखी है ये poem बताती है कि कैसे आधुनिक युग में हम आरिश रद्धा जो है वो कम होती जारी है और Christianity जो है एक week होती जारी है लोगों के अंदर तो जब वो ये poem पढ़ते हैं उस book में से तो जो इनके friends हैं वो रोने लगते हैं तो Faber वहाँ earpiece पे कहते हैं इनसे Mr. Montek से कि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो कि तुम book पढ़ रहे हो और तुम पकड़े जाओगे तुम आई जान को खत्रा है तुम जल्दी से जाओ और book को जला दो तो Montek जाते हैं और इस book को burn कर देते हैं जो बची हुई किताबे हैं ये Montek अपने घर के backyard में छुपा आते हैं और ये अपने boss बेटी उनको मालूम पढ़ चुका है कि Montek के पास books हैं तो एक किताब लेके जाते हैं Mr. बेटी के पास और उनसे कहते हैं कि ये book है जो मैंने चुरा के रखी थी और मैं ये वापस करना चाता हूँ तब ही इंके fire station का fire alarm बच जाता है कि किसी घर में छुपी हुई किताबे मिली हैं और अब इन लोगों जाकर वो घर को जला डालना है उनके किताबों के साथ यही पर इस कहानी का दूसरा part end होता है और हमारे आते हैं third और last part पे अब मॉन्टेक बोलते हैं कि वो भी एक fireman है तो उन्हें भी जाना है घर बर्ण करने के लिए लेकिन जब इन लोगों घर के बाहर गाड़ी रोपते हैं उस street पर तो मॉन्टेक देखते हैं कि यह तो उन्हीं का घर है उन्हें मालूम पड़ता है कि उनके जो friends थे जिन्होंने रात में poem सुनी थी और उनकी wife ने complain कर दी थी इनकी against कि इन्होंने backyard में कुछ book चुपा के रखी हैं अब इन्हें अपना घर खुद से जलाना होगा इनके boss इनको order देते हैं कि अपना घर को खुद से burn करो होते हैं तब मिस्टर बीटी देखते हैं कि उनके कानों में earpiece लगा हुआ है अब यह समझ जाते हैं कि मिस्टर मॉन्टेक जरूर किसी से communicate कर रहे हैं तो वह कहते हैं कि मॉन्टेक अब तुम नहीं बचोगे अब तुम्हें मरना पड़ेगा लेकिन मॉन्टेक के हाथों में अलड़ी weapon है उसी weapon से मिस्टर बेटी को मार देते हैं तो जो dog hound है जो हमेशा fireman के साथ रहता है वो मॉन्टेक पर attack कर देता है उनके पैरों पे crankulizers inject कर देता है जिससे वो चल नहीं पाते वो गिर जाते हैं लेकिन उसी weapon से वो उस dog hound को भी मार देते हैं अब ये किसी तरह लिंप करते हुए लंगडाते हुए ये मिस्टर फेबर के घर तक पहुचते हैं जब ये मिस्टर फेबर के हाँ जाते हैं तो वहाँ टीवी पे news चल रही है उससे इनको मारूम पढ़ता है कि एक फिर से एक और robotic hound इनके पीछे छोड़ा जा चुका है जो इनको ढूंडेगा मिस्टर मॉन्टे को उन्हें मार देगा ये समझ जाते हैं कि मिस्टर फेबर के घर में अब ये safe नहीं है तो ये वहाँ से भी भागते हैं और ये down stream river होते होते शहर के बाहर याउट skirts में पहुँच जाते हैं वहाँ पर इन्हें drifters नाम के लोग मिलते हैं drifters जो हैं जैसे खाना बदोश लोग होते हैं वो होते हैं इनकी एक community है और हर member ने एक book को memorize कर रखा है इस तरह से भी book को preserve करते हैं इन्हें मालूम हैं कि book जला दी गई हैं तो हर एक आदमी pictures के through या जैसे भी वो memorize कर सकता है पूरी-पूरी book memorize कर ली है जिससे वो आगे की generation को ये knowledge pass on कर दें तो उनसे Montag मिलते हैं और इनी लोग के साथ वो बोलते हैं कि हम आपी के साथ रहेंगे और आपी से book की knowledge लेते रहेंगे तब तक मैं इन लोग को मालूम पड़ता है कि Mr. Montag को उस hound ने मार दिया है मार गिराए गये हैं लेकिन Mr. Montag तो जिन्दा है सुबह को ये युद्ध छिरता है और शाम को युद्ध खतम भी हो जाता है क्योंकि शहर पर nuclear bomb गिरा दिया जाता है जिससे पूरा का पूरा शहर जल के खत्म हो जाता है और सारे लोग मर जाते हैं लेकिं क्योंकि Mr. Montag drifters के संग शहर से बहुत दूर होते हैं तो उस nuclear waste तो उन तक पहुँचता है लेकिं ये लोग बच जाते हैं मरते नहीं है फिर drifters में से एक जो है intellectual वो बताते हैं Montag को और सब लोगों को कि किस तरह से जो phoenix bird थी वो ऐसे ही जल के मर गई थी और फिर अपनी राक से वो वापस से जिन्दा होती है इसी तरह से जो शहर है खतम हो गया है जल कर हम लोग को चलना है और इस शहर को rebuild करना है तो ये सारे drifters और Mr. Montag ये आते हैं और शहर को rebuild करते हैं यहीं पर ये book खत्म हो जाती है अब हम आते हैं इस topic पर कि इस book में ऐसा क्या खास है कि हम लोग ये book क्यों पढ़ें इस book के front page पे लिखा है If they give you ruled paper, write the other way ये इसलिए लिखा गया है कि अगर हर आदमी जो इस किताब को पढ़ेगा उसका इस किताब को लेकर एक अलग interpretation होगा 1953 से लेके आस तक जितने लोगों ने ये किताब पढ़ी वो हर आदमी इस किताब को अलग तरीके से interpret करता है 1953 में ये लिखी किताब अपने समय से बहुत आगे की सोच रखती है या हमें विचारों की आजादी और अभी व्यक्ति को जागरूप करने की सीख देती है आज के जमाने में intolerance इतनी बढ़ गई है कि न्यूस चैनल पर और कितने ही books हैं जिने censor कर दिया जाता है या तो ऐसी books published नहीं होती और publish होती हैं तो government ऐसी books को band कर देती हैं क्योंकि उनका मानना है कि लोगों की भावनाए arouse हो सकती हैं और लोग upset हो सकते हैं या depressed हो सकते हैं लेकिन writer ने बताया है कि ऐसा समाज जो होता है उसके अंदर बहुत आक्रोश शुपा हुआ होता है और ये बहार रूप से एक खोकला समाज है और ऐसा समाज कुछी दिनों में खत्म हो जाता है जिस तरह से इस किताब में अंत में वो society end हो गई आपको इस बुक कर रिव्यू कैसा लगा जरूर बताईएगा और ये बुक अगर आपने नहीं पढ़िये तो इस किताब को एक बार जरूर पढ़ें बाई फो नाउ